आज भारत की लगबग हर घर में अद्रक और लेसुन का इस्तेमाल किया जाता है। लेसुन और अद्रक का पेस्ट मार्केट में आसानी से मिल भी जाता है। लेसुन और अद्रक के पेस्ट का उप्योग करते हैं। इस काम को करने के लिए हमें बस अद्रक और लेसुन के साथ साथ उनके पेस्ट की क्वालिटी का खयाल रखना है। जिंजर गालिक पेस्ट के लिए आपको बस अच्छी क्वालिटी के लसुन और अद्रक ही चाहिए। और आप अपनी नजदीकी मारकेट या पिर सेश्ची मन्डी सेने आथानी से खरीद सकते हैं। अगर आप फुली आउटोमेटिक मशीन को खरीदे हैं तो आपको इसके लिए थोड़ा ज़ादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन इससे उल्ट अगर आप सेमी आटोमेटिक मशीन लेते हैं तो ये फुल आटोमेटिक मशीन से थोड़ी सस्ती मिलेगी अच्छी बात ये है कि इस काम के लिए आपको जादा बड़ी मशीन की ज़रूरत नहीं है जिसके चलते आप इस मशीन को एक साधारन सी जगा पर आसानी से इंस्टॉल करके अपने प्रोड़क्ट को बना सकते हैं अगर आप जादा बज़ट के साथ इस काम को शुरू करना चाहते हैं तो आप नीचे दी गए मशीनों को अपने बिजनस में शामिल कर सकते हैं अद्रक के चलके को निकालने के मशीन, वाटर जेट मशीन, फल मिल मशीन, पपलिंग मशीन, स्टेनले स्टील टैंग जिंजर गार्लिक पेस्ट बनाने का तरीका जिसे ये एक दम क्लीन हो जाए, इतना काम हो जाने के बाद अब आपको फल, मिल, मशीन के अंदर अपनी सारी सामगरियों को डालना होगा अब एक अच्छे और क्वालिटी पेस्ट को तयार करने के लिए आपको मशीन के उत्पादों को पपलिंग मशीन के अंदर डालना है इतना काम हो जाने के बाद अब आपको पूरे पेस्ट को आखिर में स्टेनल स्टील के टैंक में डालना है और इस तरह से आप असानी से जिंजर गालिक पेस्ट को बना सकते हैं याद रखें कि इस प्रक्रिया के दौरान आपको क्वालिटी के साथ हाईजीन का भी खयाल रखना है लास्ट में आपको प्रड़क्त को सप्लाई करने के लिए इने पैक करके बाजार में बिकने के लिए भेजना है जिंजर गालिक पेस्ट के बिजनस के लिए लोकेशन जैसा कि हम सब जानते हैं कि किसी भी काम को शुरू करने के लिए आपको संबंद्ध लाइसेंस और आपके ओफिस का रिजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और खास कर स्कात्य सामगरी से जुड़े बिजनस में ये और भी जादा ज़रूरी हो जाता है ऐसे में आपको भी फूट सेफटी विभाग से अपने बिजनस से रिटेल्ड लाइसेंस को हासिल करना होगा इस बिजनस में लाइसेंस आपको आपके प्रोड़क्त की क्वालिटी को वैरिफाइक करने में काफी काम आता है और ये बिजनस अगर आप छोटी लेवल में शुरू करते हैं तो आपको इसे स्टार्ट करने के लिए ज़्यादा बड़े इंडस्ट्री डिपार्टमेंट रिजिस्टर भी नहीं करना पड़ेगा इसके लिए आप अपने पास के छोटे इंडस्ट्रिल डिपार्टमेंट में जाकर रिजिस्टर करा सकते हैं जिंजर गालिक पेस्ट के बिजनस के लिए ज़रूरी स्टार्ट जैसा कि मैंने आपको उपर बताया कि इस काम में आपको फुल आटोमेटिक मशीन या फिर सेमी आटोमेटिक मशीन की ज़रूरत पड़ेगी फुली आटोमेटिक मशीन में आपको ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती सारा काम मशीन के द्वारा ही हो जाता है लेकिन अगर आप सेमी आटोमेटिक मशीन की मदद लेते हैं तो आपको अपने इस काम को शुरू करने के लिए केवल मशीन को चलाने और जिंजर गालिक पेस्ट के प्रड़क्त को पैक कराने के लिए ही कर्मचारियों की भड़ती करनी पड़ेगी अब आप चाहें तो इस काम में अपने परिबार के सदस्यों की सहायता से भी इसे कर सकते हैं आप जीने भी अपने साथ जोना चाहते हैं उन्हें पेस्ट बनाने की मशीन को चलाना आता हो और फिर आप उनके साथ मिलकर इस काम को असानी से कर सकेंगे विंजर गालिक पेस्ट की पैकेजिंग आज के समय में किसी भी प्रोड़क्ट को बनाने के बाद उसकी पैकेजिंग का भी विशेश रूप से खयाल रखना पड़ता है तब ही वो बजार में लोगों को पसंद आती है और जादा अच्छी तरह से बिकती है लैसुन और अद्रक के पेस्ट की पैकिंग के लिए भी आपको कांच प्लास्टिक की अलग साइस की बॉटल या कागिस के पैकेट का इस्तिमाल करना होगा अलग-अलग साइस की पैकिट में अपने प्रोड़क्ट को डालने के बाद आप इन्हें अच्छी तरह से पैक कर लें और फिर इनमें अपनी कंपनी या ब्रैंड का स्टिकर लगाकर मार्केट में सप्लाई करने के लिए भेज़ दें कितने बज़ट में शुरू होगा आपका जिंजर गालिक पेस्ट का बिजनस इस काम को स्टार्ट करने के लिए आपको बड़े या हैवी बज़ट की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर आप अपना बिजनस सेमी आउटमेटिक मशीन के साथ कर रहे हैं इसमें कच्चा माल और पैकेजिंग को भी जोड़ा जाए तो आप इसे छोटे सतर पर सतर हजार से लेकर एक लाग रुपए तक के बज़ट में शुरू कर सकते हैं लेकिन अगर आप फुल आटमेटिक मशीन का इस्तेमाल करते हैं तो आपका बज़ट बढ़ जाएगा यानि आप जिस लेवल में काम कर रहे हैं और अपना प्रोडक्शन कर रहे हैं आपको अपने बिजनस में उतना लाब मिलेगा बस आपको अपने काम को विशाल करने के लिए अच्छे से फोकस करना होगा जिन जगालिक पेस्ट के बिजनस की मार्किटेंग अब जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज के समय में हर बड़ी से लेकर छोटी जगाओं में आपको खाने से समंदिर रेस्टरॉंस धाबा या फिर कोई होटेल देखने को मिल जाएगा ऐसे में वहाँ आए ग्राकों के लिए नौनवेज और वेज दोनों ही तरह के खाने बनाये जाते हैं और इनमें भारी मात्रा में अद्रक और लेसुन का उप्योग किया जाता है अब ऐसी जगाओं में इतनी भीड रहती है कि इस काम को करने के लिए ये लोग अलग से एक आदमी को रखते हैं अगर आप ऐसी जगाओं में इन होटेल धाबे या रेस्टरॉं में कॉन्टैक्ट कर लें फिर उन्हें अपने प्रड़क्ट के बारे में जानकारी दे और मा सुपर मार्केट में भी अपने प्रड़क्ट को होलसेल प्राइस में बीच सकते हैं या इसकी मार्केटिंग कर सकते हैं हो सके तो आप अपने सामान को बाजार में बिखने वारे दूसरे सामानों के दामों से थोड़े सस्तने बेचें जिसे लोग आपका सामान साधा और एक बार मार्केट में पैर जमाने के बाद आप अपने प्राइस बढ़ा सकते हैं